नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मंदार और आप सबका स्वागत है मेरे चैनल It's My take में। आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्स और डिटेल रिव्यू करेंगे अमेज़ॉन के Echo Show 5 का। तो दोस्तों, ये है हमारा Echo Show का बॉक्स। इसकी जो स्मार्ट टेक्नोलॉजी है वो है पावर्ड बाय अमेज़ॉन Alexa. इसमें ब्लूटूथ, वाईफाई है, वाईफाई 2.4 और 5 गीगाहर्ट्ज़ दोनों वाईफाई बैंड अवेलेबल है। ऑडियो लाइन आउट है, मतलब इससे हम एक्सटर्नल बड़े स्पीकर को ऑडियो लाइन आउट कर सकते हैं। और बिल्ट इन कैमरा है विथ कवर। पिछली साइड पे उन्होंने उसकी कुछ फीचर्स लिस्ट की है और इस साइड पे उन्होंने उनके कुछ कंपेटेबल ऐप्स की लिस्ट दी गई है। और ये फार फील्ड वॉइस कंट्रोल उन्होंने यहाँ लिखा है, मतलब इसके जो दो ऊपर के माइक है वो हाई गेन माइक है और हम इसके काफ़ी दूर रह के भी इससे बातचीत कर सकते हैं और हमारे वॉइस के हिसाब से ये उसे इंटरप्रेट करके हमें जवाब देगा। तो आइए हम बॉक्स को खोलते हैं। पिछली साइड पे एक सिंगल टेप है और बॉक्स खोलते ही ये है हमारा डिवाइस, क्विक स्टार्ट गाइड और कुछ पेपर वर्क। और यहाँ पे उन्होंने कुछ बेसिक चीज़ें जो अमेज़ॉन इको करता है उसके बारे में डिटेल्स दी है। और बॉक्स के अंदर 12 वोल्ट 1.25 एम्पियर का इसका कनेक्टर है। इसके अलावा हमें और कुछ नहीं मिलता है। तो आइए हम अब इस प्रोटेक्टिव फिल्म को निकालते हैं। ये है हमारा Amazon Echo Show 5। दोस्तों, Amazon Echo Show 5 ये एक smart speaker है, बिल्कुल गूगल होम की तरह, लेकिन गूगल होम गूगल एआई से पावर होता है। उसके वॉइस असिस्टेंट्स और इंटेलिजेंस के लिए हमारा Echo Show 5 ये अमेज़ॉन के Alexa का इस्तेमाल करता है। दोस्तों, Amazon Echo Show 5 को 5.5 इंचेस की 960 बाय 480 रिजोल्यूशन की टच स्क्रीन है। उसी के साथ साथ फ्रंट में 1 मेगापिक्सल का कैमरा है जिससे हम वीडियो कॉल्स कर सकते हैं उसके कंपेटेबल ऐप्स के साथ, जैसे कि स्काइप। और उसे कवर करने के लिए एक फिजिकल बटन दिया गया है। जब हम इसे इस बटन को बंद करते हैं तो फिजिकली शटर से हमारा कैमरा कवर हो जाता है ताकि हमारी प्राइवेसी कभी भी ब्रीच ना हो।
ऊपर की तरफ एक माइक म्यूट का बटन है और वॉल्यूम प्लस माइनस के बटन है और ये दो हमारे फार फील्ड माइक्रोफोन्स है। इसी के साथ एक वर्चुअल फोर्थ बटन भी यहाँ पे है। अगर हम अलार्म और किसी चीज़ को स्नूज करना चाहते हैं तो बस आप इसको ऊपर से टैप करें तो ये सरफेस एक बटन की तरह काम करता है। हमारे पिछली साइड पे हमारा पावर अडेप्टर जाने के लिए स्लॉट दिया गया है, माइक्रो यूएसबी पोर्ट और 3.5 मिलीमीटर ऑडियो आउट। इससे हम बड़े स्पीकर्स को इसके थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं और उनको भी स्मार्ट फंक्शनैलिटी दे सकते हैं। पिछली साइड पे ये हाई क्वालिटी फैब्रिक कवर है जो हमारे स्पीकर को कवर करता है। निचली साइड पे ये सिलिकॉन मटेरियल का बेस दिया गया है। तो दोस्तों मैंने अब इसे प्लग इन किया है और यह बूट हो रहा है फर्स्ट टाइम। दोस्तों इस डिवाइस को पावर करता है मीडियाटेक का M T eight one six three processor.
Hello. Ready for setup.
तो जैसे ये चालू हुआ है देखिए इसने सारे अवेलेबल वाईफाई नेटवर्क्स को यहाँ पे लिस्ट किया है। तो हमें हाई स्पीड 5 गीगाहर्ट्ज़ वाईफाई भी इसमें मिलता है। दोस्तों इसका जो टच रिस्पॉन्स है वो काफ़ी हमारे मोबाइल की जैसे ही है और Echo Show 5 को ये टच स्क्रीन होने के कारण इसकी सारी सेटअप प्रोसीजर हम यही डिवाइस के इस्तेमाल से कर सकते हैं, जबकि बाकी Amazon Echo प्रोडक्ट्स को हमें सेटअप करने के लिए स्मार्टफोन का इस्तेमाल करना पड़ता है। तो अब मैं इसे अपने नेटवर्क को कनेक्ट करता हूँ और मेरे Amazon प्राइम अकाउंट को इसमें साइन इन करता हूँ। अगर आपको Amazon Echo इसे इस्तेमाल करना है तो एटलीस्ट आपके पास एक बेसिक Amazon प्राइम अकाउंट होना मेरे हिसाब से तो ज़रूरी है। दोस्तों एक बात मेरे को ये सेटअप करते वक्त समझ में ऐसी आई है कि ये सरफेस काफ़ी ग्लॉसी है और इसमें हमारी फिंगरप्रिंट्स आसानी से सरफेस पे आ जाती है। तो इसका ये सरफेस जैसे ही हम इसे यूज़ करते हैं पूरा फिंगरप्रिंट मैग्नेट की तरह काम करता है और देखिए आप इसमें सारे फिंगरप्रिंट्स नज़र आना शुरू हो जाते हैं। और ये फर्स्ट टाइम अपडेट के लिए चेक कर रहा है। तो यहाँ पे जैसे शुरू होता है वो भी एक इंटरैक्टिव वीडियो दिखाता है जिससे कि हम इसके बेसिक यूसेज समझे।
This device is ready.
और ये है इसका डिफ़ॉल्ट क्लॉक फेस और हमारी लोकेशन के हिसाब से टेम्परेचर दिखा रहा है। बाय डिफ़ॉल्ट इसका वॉल्यूम हाफ पे होता है। तो एक बात जो मैं कहना चाहूँगा कि इसकी जो वॉइस क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है और इसका जो वॉल्यूम आउटपुट है वो इस साइज़ के डिवाइस के लिए काफ़ी अच्छी तरह से है। यहाँ पे ऊपर जैसे आप ऊपर से नीचे स्वाइप करते हैं मोबाइल की तरह, इधर ब्राइटनेस कंट्रोल है और आप चाहे तो यहाँ से डू नॉट डिस्टर्ब मोड भी एक्टिवेट कर सकते हैं।
और यहाँ पे इसकी सेटिंग्स है जहाँ पे आप home and clock, display, sound, communication, device operations और ऐसे काफ़ी चीज़ों को यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो पहली बात हम जाएंगे वो होम एंड क्लॉक। दोस्तों किसी भी smart speaker जिसको डिस्प्ले है उसका सबसे मेन जो काम होगा वो है हमारा क्लॉक, लेकिन उसी के साथ अब हमारी स्मार्ट फंक्शनलिटीज़ इसके साथ मिल जाती है। तो यहाँ पे ये देखिए नाइट मोड ये ऑटो डिटेक्ट कर लेता है आपके रूम के लाइटिंग के हिसाब से, और अगर रात में जैसे ही आप सोने जाते हो ये उसकी ब्राइटनेस को ऑटोमेटिकली बहुत कम कर लेता है। अगर आप चाहे तो इसे यहाँ से शेड्यूल भी कर सकते हैं। और उसी के साथ हम हमारे क्लॉक की डिस्प्ले या फिर वो किस प्रकार से दिखे इसकी थीम को भी चूज़ कर सकते हैं अलग-अलग टाइप में। अगर आप चाहें तो यहाँ पे आपकी डिजिटल फ़ोटो फ्रेम भी लगा सकते हैं, आपके कुछ फ़ोटोज़ जो आप चाहते हो वो भी कंटिन्यूअसली यहाँ पे रोलिंग में हो सकते हैं, या आपके पास बहुत अलग-अलग ऑप्शंस उन्होंने दी हुई है हमारे वॉच के लिए। तो अब मैं फ़िलहाल इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो अब मैंने इसका क्लॉक फेस तो सेट कर दिया होम को। अगर आप इसके डिस्प्ले में जाए तो ये देखिए डिस्प्ले आप ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हो डिस्प्ले का, या एडाप्टिव ब्राइटनेस पे रख सकते हो। By default adaptive brightness selected है और मैं भी चाहूँगा कि आप इसे हमेशा एडाप्टिव ब्राइटनेस पे ही रखें ताकि आपकी रूम के लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से ये इसे चेंज कर पाए। अगर आप साउंड सेटिंग में जाते हो तो मेन साउंड और फिर इक्वलाइज़र सेटिंग है, उसमें आप बास, मिड और ट्रिबल को सेपरेटली कॉन्फ़िगर कर सकते हो। इसमें एक ड्रॉप इन फीचर भी है जहाँ पे आपके ही अलग-अलग डिवाइसेस जो अलग-अलग रूम में है उनमें आप ड्रॉप इन कर सकते हो। वॉकी टॉकी के जैसे आप एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस से कम्युनिकेट कर सकते हो और ये एक टू वे कम्युनिकेशन रहता है। और अगर दोनों ही डिवाइसेस को कैमरा है, मतलब दोनों ही डिवाइसेस Echo Show 5 की तरह है, तो आप वीडियो कम्युनिकेशन भी दो डिवाइसेस में कर सकते हैं। इसी के साथ आप मल्टीपल स्पीकर्स में एक साथ एक ही गाना भी प्ले कर सकते हो और इसकी यूजेबिलिटी काफ़ी बढ़ जाती है जैसे ही आपके पास अमेज़ॉन Alexa इंटरफेस पे मल्टीपल डिवाइसेस हो। Okay Alexa, please show me the latest news.
Where should I get your news from? You can say something like India Today, Aaj Tak, News 18, or Times Now.
Aaj Tak,
From Aaj Tak.
सरकार के प्रस्ताव को आंदोलनकारी किसानों ने सिरे से किया खारिज।
Alexa stop. तो दोस्तों, जैसे कि आपने देखा कि हम न्यूज़ या अलग-अलग चीज़ें भी सिर्फ वॉइस से प्ले कर सकते हैं और भले ही इस डिवाइस में वो चीज़ें चल रही है तो भी ये Alexa ये हमारे वर्ड को काफ़ी अच्छी तरह से रिकग्नाइज कर लेता है। हम ट्राई करते हैं कि हमें ये कुछ वीडियोस अमेज़न प्राइम से दिखाएं। Alexa, show me latest TV series from Amazon Prime.
Here are some of the recent titles.
ये देखिए, इमीडिएटली उसने हमें एक टाइटल लिस्ट दी है। इसी प्रकार से Alexa, set an alarm for 11:30 PM today.
Alarm set for 11:30 p.m. Sounds like you're headed to bed. I can play a relaxing ambient sound to help you settle down to sleep. Want me to pick one for you?
Yes.
Great. Here is relaxing sounds, Indian flute.
Alexa, remove all alarms.
Cancelling all your alarms.
Alexa, what is the weather?
Right now in Nasik, Maharashtra, it's 16 degrees Celsius with clear skies. Throughout the night you can expect more of the same, with a low of 13 degrees.
Alexa, will it rain tomorrow?
No rain is expected in Nasik, Maharashtra tomorrow.
Alexa, what is the rate of US dollar?
One United States dollar is 73 Indian rupees and 77 paise.
जो भी इंफॉर्मेशन हम पूछ रहे हैं उसकी रिलेवेंट डिटेल्स और इमेजेस भी हमें डिस्प्ले पे दिखाई जाती है। Alexa, purchase 3M car wax.
Searching. Showing the top results for 3 meters car wax. Amazon's choice is 3M Auto Specialty Liquid Wax 200 milliliters. It's 297 rupees.
Alexa, show 1.
तो दोस्तों देखिए यहाँ पे एक एडेड फीचर जो अमेज़ॉन Alexa में है, जो गूगल वॉइस असिस्टेंट में हमें नहीं मिलती है, वो है इनका integration Amazon online web store से। इस डिवाइस का इस्तेमाल करके दोस्तों हम अमेज़ॉन के स्टोर पे अवेलेबल किसी भी प्रोडक्ट को थ्रू वॉइस भी मंगा सकते हैं और उसकी डिटेल्स भी ढूंढ सकते हैं कुछ इस तरह से, और ये ऑलमोस्ट हर बार रिलेवेंट प्रोडक्ट ही डिस्प्ले करता है। Alexa, go to home. Alexa, what can I ask you?
I'm glad you asked. Try saying things like, Alexa, give me a dinner recipe, open Indian flute, or how to take screenshot on an Android phone.
Alexa, what is the weather now in London?
Currently, in London, United Kingdom, it's 10 degrees Celsius with cloudy skies. Tonight, you can expect rainy weather with a low of 3 degrees.
Alexa, what's the time in Dubai?
In Dubai, it's 10:27 p.m.
Alexa, play latest Bollywood songs.
Playing new Bollywood music on Amazon Music.
दोस्तों इसकी साउंड को मैं म्यूट कर दूंगा कॉपीराइट क्लेम से बचने के लिए। तो इसमें और एक ख़ास बात यह है कि आप जब भी कोई गाना प्ले करते हो तो उस गाने के साथ उसके लिरिक्स हमारे स्क्रीन पे डिस्प्ले होते हैं कुछ इस तरह से। तो ये एक काफ़ी अच्छी फीचर है जो अमेज़ॉन Alexa में है। Alexa, do not disturb.
I won't disturb you.
तो जैसे ही मैंने डू नॉट डिस्टर्ब कहा, ये देखिए इधर ये नाइट मोड का सिंबल आ गया है और अब हमारा Alexa do not disturb mode में जा चुका है। तो ये देखिए डू नॉट डिस्टर्ब एक्टिवेटेड है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए अब ये मेरे फ़ोन को कॉल कर रहा है और ये है इसकी वेबकैम की क्वालिटी। तो नॉर्मल वीडियो कॉल्स के लिए तो मैं कह सकता हूँ कि एक अच्छी है। ये ज़्यादा क्रिस्प नहीं है क्योंकि ये वन मेगापिक्सल का कैमरा यूनिट है, लेकिन ये बहुत ख़राब भी नहीं है और ये काफ़ी यूजेबल है। जैसे गूगल होम से हमारे डिफरेंट स्मार्ट होम अप्लायंसेस को हम वॉइस कंट्रोल कर सकते हैं, उसी तरह अमेज़न Alexa से भी कंपेटेबल स्मार्ट होम अप्लायंसेस को हम इसके थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। सेटिंग्स टैब में जाके स्मार्ट होम इस सेक्शन में कर सकते हैं। सारे स्मार्ट होम अप्लायंसेस जो है वो यहाँ पे लिस्ट हो जाएंगी और यहाँ से हम उन्हें सेट करेंगे और उसके बाद थ्रू वॉइस भी हम उन्हें कंट्रोल कर सकते हैं अमेज़न Alexa के मदद से।
जनरली इस डिवाइस की सारी फंक्शंस को हम थ्रू वॉइस ही कंट्रोल करते हैं और उसकी ऐप सेटिंग्स और कुछ एडवांस सेटिंग्स के लिए ही हमें हमारे सेल फोन पे अमेज़ॉन Alexa ऐप का सहारा लेना पड़ता है। दोस्तों, अमेज़ॉन Alexa ऐप पे अगर हम जाए तो डिवाइसेस में मैंने इस डिवाइस को मेरे लिविंग रूम में कॉन्फ़िगर किया है। जैसे आपने देखा, तो अगर मैं इसे लिविंग रूम क्लिक करूँ तो ये देखिए यहाँ पे इको स्पीकर दिख रहा है। तो ये देखिए मैं इसके सारे कंट्रोल्स, जैसे कि इसका वॉइस और बाकी सारे सेटिंग जैसे do not disturb mode, communication, time zone और ये सारे फीचर्स मैं इसमें सेट कर सकता हूँ। और उसी के साथ साथ कौन से ऐप्स को मुझे इसमें यूज़ करना है उनको भी यहाँ पे मैं साइन इन कर सकता हूँ और अलोकेट कर सकता हूँ ताकि वो सर्विस उस पर्टिकुलर ऐप के थ्रू की जाए। ये सारी एडवांस सेटिंग हमारे सेल फोन पे अमेज़ॉन Alexa के ऐप पे हमें करनी पड़ती है। दोस्तों, इस डिवाइस के अगर हम म्यूट बटन को लॉन्ग प्रेस करें तो इसी से पावर ऑफ ऑप्शन भी आता है। तो डिवाइस को पावर ऑफ करने के लिए भी ये म्यूट बटन को ही हमें इस्तेमाल करना है। जैसे जैसे आप इन सारी नई फीचर्स को और नए नए तरीकों को जान जाओगे जिससे आप इस डिजिटल असिस्टेंट को यूज़ कर सकते हो, तो उसी के साथ ही आपकी इस डिजिटल असिस्टेंट के साथ की यूजेबिलिटी भी बढ़ती जाएगी। तो दोस्तों, ये डिवाइस काफ़ी अच्छा है और इसकी स्क्रीन होने के कारण इसकी यूजेबिलिटी भी काफ़ी बढ़ जाती है। साढ़े छः हज़ार रुपये की कॉस्ट को अगर आप कंसिडर करें और अगर आप इसकी यूजेबिलिटी देखें, जो कि एक ब्लूटूथ स्पीकर, एक स्मॉल डिस्प्ले स्क्रीन और एक डिजिटल असिस्टेंट, ये सारी तीन खूबियों को मिलाए तो मुझे नहीं लगता है कि ये प्राइस बहुत ज़्यादा है और आप इसे कंसिडर कर ही सकते हो अगर आप अमेज़ॉन की Alexa इकोसिस्टम में हो। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें और मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना करने के लिए बेल आइकॉन भी क्लिक करना ना भूलें। तो अगली बार फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।